हेलो एवरीवन, पूनम की रसोई Rasoi ki kahani में आपका स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पहली बार हैं, मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आज हम बनाएँगे ब्रेड जो बच जाते हैं, ब्रेड के किनारे से हम कुछ रेसिपी बनाते हैं मज़ेदार। चलिए बनाते हैं। ये देखिए, ये ब्रेड के किनारे हैं जो हम कभी-कभी बीच के ब्रेड इस्तेमाल करते हैं और किनारे रख देते हैं, ऐसे ही पड़े रहते हैं। तो आज हम उसी की रेसिपी बनाते हैं। ये देखिए, ऐसे भी ये ब्रेड रह जाते हैं जो एकदम ब्राउन वाला खाते नहीं है, फेंक देते हैं। तो आज इसी के हम बना रहे हैं, जो भी बोलो पकौड़े या भजिया। ये मैंने बेसन ले लिए, चने के आटा। ये मैंने डेढ़ कटोरी चने के आटा और तीन चम्मच चावल के आटा, और ये मिक्सर से थोड़ा सा ऐसा मिक्स कर लेंगे, हाथ नहीं लगाएँगे। थोड़े थोड़े पानी डालेंगे और इसे फेंट लेंगे, क्योंकि हम हाथ लगाते तो अच्छा नहीं लगता है मेरे को, तो इसलिए मैं मिक्सर से ही करती हूँ। आप भी मिक्सर से करो, फटाफट से हो जाता है और इसे करने से ना गुठली भी नहीं रहती है। अब ये थोड़े थोड़े पानी डाल के हमें बैटर बना लेना है। और ये देखिए बैटर बन गए, लेकिन इसमें थोड़े से पानी और डालना, राउंड राउंड करके बैटर हमें बना लेना है, अच्छे से मिक्स करना। अब इसमें थोड़े से मसाला ऐड कर, इसमें डाल रहे चिली फ्लेक्स और आधा चम्मच अदरक लहसुन के पेस्ट, नमक स्वाद अनुसार और हल्दी पाउडर थोड़े से डाल देंगे, लाल मिर्ची आधा चम्मच, आधा चम्मच जीरा खड़ी हुई और हरी धनिया डाल करके इसे राउंड राउंड मिक्स कर ले रहे हैं। मिक्सर से ही करना, हाथ नहीं लगाना। अब ये देखिए राउंड राउंड हो चुके हैं। ये थोड़ा गाढ़ा है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा। ये देखिए नीचे नहीं गिर रहा है, थोड़े से पानी और डालेंगे, ज़्यादा नहीं, दो चम्मच, दो से तीन चम्मच डाल करके मिक्स कर ले रहे हैं, round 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 round. अब ये देखिए मिक्स कर चुकी हूँ मैं। अब देखिए ये धार गिर रहे हैं, बस हो चुके हैं हमारे बैटर रेडी। अब क्या करेंगे, जो ब्रेड के किनारे हैं, अब वो ब्रेड के किनारे हमने ले ले रहे हैं और इसमें डाल देंगे। ये देखिए ऐसे हमें ब्रेड के किनारे बेसन में लपेट लेना है, एकदम कोटिंग कर लेना है फ्रेंड्स। इसे हमें कोट कर लेना है, जिस तरह मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। अब ये मैंने कढ़ाई चढ़ा दिए हैं, ऑयल अच्छे से गर्म हो चुके, फुल आंच में हमें इसे डालना है, एक एक करके एक एक करके फटाफट फटाफट डालते जाइए। और ये इतनी मज़े की रेसिपी बनती है फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर बनाइए। जो हमारे ब्रेड के किनारे बच जाते, खाते भी नहीं है, तो इसको भी हम आज यूज ही कर लिए हैं। देखिए एक एक करके एक एक करके मैंने डाली, और ये मेरे बेटे की फरमाइश थी, उसको बहुत पसंद है। आज मैंने अपने बच्चे के फरमाइश से ये ब्रेड के किनारे के भजिए है या पकौड़ी है बना लिए हैं, दोनों बोलते हैं। अब इसको एक साइड से पलटी कर दें, अल्टी पलटी करके हमें डीप फ्राई कर लेना है। देखिए मैं आपको सामने से भी दिखा रही, इस तरह हमें डीप फ्राई करना फुल आंच में, क्योंकि हमारे बेसन जो कोटिंग की है वो अच्छे से पक जाना चाहिए। अब ये देखो अल्टी पल्टी कर रही हूँ, अच्छे से ये हो रहे हैं। अब क्या करेंगे, इसे बस हो चुके हैं, अब हम निकाल लेते हैं। अब ये देखिए, अब ये मैं निकाल ले रही हूँ। देखिए सामने से भी दिखा रही, इसके कलर देखिए, टेक्सचर देखिए कितने अच्छे बन गए। अब ये मैं निकाल ले रही एक बाउल में। ऐसे ही सारे मैं ब्रेड के किनारे को तल लूँगी बेसन में लपेट करके। आपको ये रेसिपी पसंद आए लाइक भी कर दीजिएगा, कमेंट भी कर दीजिएगा, बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजिए जिससे मेरी नई वीडियो आपको मिल सके। अब ये देखो मैंने प्लेटिंग भी कर दी और निकाल भी दी। कैसे लग रहे हैं फ्रेंड्स? आप चाहे तो ग्रीन चटनी के साथ खाएं, सॉस के साथ खाएं, बहुत मज़े की ये रेसिपी बनी थी फ्रेंड्स। एक बार आप ज़रूर बनाइए और देखिए कि कैसे बनते हैं ये। अब ये देखिए मैं तोड़ के भी आपको दिखा रही हूँ, देखिए कितने अच्छे से ये पक चुके हैं।